हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आप लोगों के जितने एग्जामिनेशंस थे वो संभवतः हो गए होंगे, क्योंकि लास्ट डेट जो है ना एग्जामिनेशन की वो 9 अप्रैल थी और आज 9 अप्रैल ही है। इट मीन्स कि 9 अप्रैल को आप लोगों के सारे एग्जामिनेशंस हो गए होंगे और आप लोग अब टेंशन फ्री हो गए होंगे। लेकिन वैसे स्टूडेंट जो कि फाइनल ईयर में नहीं है, ठीक है, और इंटरमीडिएट या फिर फर्स्ट ईयर में है या फिर इंटरमीडिएट या फर्स्ट सेमेस्टर में है, तो अब एग्जाम देने के बाद उनकी पहली प्रायोरिटी होगी अपने assignment submission की। खैर वो उन स्टूडेंट्स को तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है जो कि फाइनल ईयर में थे, उनका एग्जाम हो गया, उनका टेंशन भी खत्म। लेकिन अब जो स्टूडेंट्स मिडिल ईयर में है, इंटरमीडिएट ईयर में है या फिर फर्स्ट ईयर में है या फर्स्ट सेमेस्टर में है या इंटरमीडिएट सेमेस्टर्स में है, तो उन्हें दिक्कत आ रही है assignment submission को लेकर के, क्योंकि assignment submission को लेकर के एक कंफ्यूजन क्रिएट हो गया है। क्योंकि पहले लास्ट डेट ऑफ assignment जो सबमिशन होती थी ना वो हमेशा 31 मार्च तक होती थी, ठीक है। उसके बाद इसको एक्सटेंड करके 30 अप्रैल तक कर दिया जाता था। लेकिन इस बार क्या हुआ है कि कहीं पर 31 मार्च लिखा हुआ है, कहीं पर 15 अप्रैल लिखा हुआ है, कहीं पर 30 अप्रैल लिखा हुआ है। तो अब assignment सबमिट करे तो करे कैसे, क्योंकि कुछ लोग या कुछ स्टडी सेंटर्स के जो स्टाफ्स हैं ना उनके भी मन में कंफ्यूजन हो गया है। उन्हें भी लगता है कि हाँ आ, क्या कहते हैं 31 मार्च ही था, या फिर कुछ लोग पंद्रह पंद्रह अप्रैल मान के चल रहे हैं, कुछ लोग 30 अप्रैल मान के चल रहे हैं। तो डिफरेंट डिफरेंट लोग जो है ना डिफरेंट डिफरेंट मान के चल रहे हैं, डिफरेंट डिफरेंट डेट्स मान के चल रहे हैं। तो ऐसे में अब आपको क्या करना चाहिए, तो उसी पर मैं डिस्कशन करूंगा, ठीक है। तो एक्चुअली ये, ये जो नोटिस है ना अभी आप लोगों को स्क्रीन पर दिख रही होगी, ये आप लोगों को 30 मार्च 2022 को ignou के स्टूडेंट इवैल्यूएशन डिवीजन द्वारा जारी की गई है, जिसमें सब्जेक्ट है extension of last date of submission of assignment for TEE June 2022। तो मतलब जून 2022 के लिए जो टर्म एंड एग्जामिनेशन होंगे उसके last date of assignment submission के एक्सटेंशन के बारे में यहाँ बात की गई है। तो यहाँ लिखा गया with the approval of competent authority the last date of submission of assignment both in hard copy and soft copy format for the term end examination June 2020 has been further extended up to 15th April 2022. तो यहाँ पर ये कहने की कोशिश की जा रही है कि कॉम्पिटेंट अथॉरिटी जो इसकी assignment submission की जो बड़ी जो अथॉरिटी है या हेडक्वार्टर है, उसके अप्रूवल से अब assignment submission के लास्ट डेट को एक्सटेंड किया जाता है 15 अप्रैल 2020 तक। और ये जो assignment submission होंगे ये उन छात्रों के होंगे जिनके टर्म एंड एग्जामिनेशन जून 2022 में होंगे और जिनके assignment submission होंगे, मतलब ये जून 2022 से पहले एग्जाम एग्जामिनेशन से एग्जामिनेशन में अपीयर होने से पहले जिनके assignment submission होंगे तो उनके assignment submission अब 15 अप्रैल 2022 तक होंगे। और यहाँ पर है both in hard copy and soft copy, इसका मतलब है कि जहाँ पर ऑनलाइन सबमिट हो रहा है तो वहाँ सॉफ्ट कॉपी फॉर्मेट में 15 अप्रैल तक, जहाँ पर ऑफलाइन सबमिट हो रहा है तो वहाँ हार्ड कॉपी मतलब लिखे हुए फॉर्मेट में 15 अप्रैल 2022 तक।
तो इस नोटिस के अकॉर्डिंग तो ये समझा जा रहा है कि हाँ 15 अप्रैल 2022 ही लास्ट डेट है। अब यहाँ पर मैं आपको एक ट्विस्ट दिखाता हूँ, ये यहाँ पर आप लोग देख लीजिए, आप लोगों को स्क्रीन पर दिख गई होगी। ये जो है ना इस IGNOU का एक assignment है और इस assignment का कोड है B A N C one thirty three, शायद ये एंथ्रोपोलॉजी का एक सब्जेक्ट है, ठीक है। और इसके अगर हम पेपर में देखें तो हम ये देखते हैं या हम ये पाते हैं कि यहाँ पर दिया गया है जुलाई 2021 एडमिशन बैच, जिनका एडमिशन जुलाई 2021 में हुआ है, तो वो अपने assignment 30 अप्रैल 2022 तक सबमिट कर सकते हैं। तो यहाँ पर official नोटिस कह रहा है 15 अप्रैल और ये वाला पेपर कह रहा है 30 अप्रैल। तो यहाँ पर क्या किया जाए? इसी के साथ हिंदी वाला ट्रांसलेशन भी मैं यहाँ पर करके रखा हुआ हूँ, मतलब IGNOU ने जो क्वेश्चन जारी किया वो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। एक सेकेंड, तो यहाँ देखिए सेम बात यहाँ पर भी लिखी गई है, जुलाई 2021 सत्र है जिनका जिनका एडमिशन इस सेशन में हुआ तो वो लास्ट डेट करेंगे, वो लास्ट डेट है उनके लिए 30 अप्रैल 2022। तो हिंदी में भी यही लिखा गया है, इंग्लिश में भी यही लिखा गया है और नोटिस में 15 अप्रैल दिया गया है। तो अब बच्चे करे तो करे क्या, सारे बच्चे कंफ्यूजन में हैं कि भाई 15 अप्रैल तक ही लास्ट डेट है, वो एकदम परेशान हुए जा रहे हैं कि तीन दिन में कैसे लिखेंगे assignment, चार दिन में कैसे लिखेंगे assignment. तो देखिए ऐसा है कि परेशान होने की कोई आवश्यकता नहीं है। अभी IGNOU वालों ने अभी इसको 15 अप्रैल तक ही एक्सटेंड किया है, बट टेंशन फ्री रहिए। एक्चुअली क्या है कि वैसे सभी स्टूडेंट जिनके assignment सॉरी जिनके एग्जामिनेशन जून 2022 में होंगे, जून 2022 में होंगे, तो उनके last date of assignment submission को 15 अप्रैल 2022 से भी एक्सटेंड करके 30 अप्रैल 2022 तक कर दिया जाएगा। और इस बात के 150% चांसेस है, 100 नहीं 150% चांस है कि ये जो last date of assignment submission है ना, ये एक्सटेंड होगा। ये जो official नोटिस आया है IGNOU की ओर से जो 30 मार्च को आया है, फिर बाद में 14 या 15 अप्रैल को एक नया नोटिस जारी कर दिया जाएगा IGNOU की ओर से, जिसमें क्या होगा कि आपके जो assignment submission की लास्ट डेट है उसको 30 अप्रैल 2022 तक एक्सटेंड कर दी जाएगी। तो आप लोग टेंशन फ्री होकर assignment बनाइए, ठीक है, क्योंकि IGNOU वालों को भी पता है या IGNOU में जितने भी बड़े-बड़े ऑफिसर्स हैं, जितने बड़े बड़े-बड़े स्टाफ्स हैं, उन्हें भी पता है कि अभी रिसेंट में एग्जामिनेशन हुआ है बच्चों का, बच्चों ने रिसेंट में अपने एग्जामिनेशन कंप्लीट किए हैं, तो उन्हें टाइम नहीं मिल पाया है अपने assignment लिखने का। तो 4-5 दिन में assignment लिखना पॉसिबल नहीं है, तो वो समय रहते हुए अपने जो इस डेट को है ना, 15 अप्रैल 2022 वाले डेट को, फिफ्टींथ ऑफ अप्रैल 2022 वाले डेट को वो एक्सटेंड कर देंगे। तो आप लोग इसके लिए टेंशन फ्री हो जाइए, ठीक है। तो इतना क्लियर हो गया। अब यहाँ पर है कि assignment सबमिट कौन-कौन करेंगे, यह भी एक मुद्दा है कि आखिर अभी जो सबमिशन हो रहा है, assignment का सबमिशन चल रहा है, तो उसमें assignment कौन-कौन सबमिट करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, वैसे सभी स्टूडेंट जिनके एग्जामिनेशन जून 2022 में होंगे, ठीक है, उन सभी स्टूडेंट के assignment सबमिट अभी होंगे, क्योंकि एग्जाम में अपीयर होने की पहली रिक्वायरमेंट होती है कि आपने अपने assignment सबमिट कर दिया है। मतलब अगर आप, मेरा कहना यह है कि अगर आप एग्जाम में अपीयर होना चाह रहे हैं तो ignou ये मान के चलती है कि आपने अपने assignment सबमिट किए हैं, इसीलिए आप एग्जाम में अपीयर हो रहे हैं। तो वैसे सभी स्टूडेंट जिनको जून 2022 के एग्जामिनेशन में अपीयर होना है टर्म एंड एग्जामिनेशन में, तो उनको अपने अपने assignment 15 अप्रैल 2022 तक मान के चले तक करना है, अन्यथा एक्सटेंड होने पर 30 अप्रैल 2022 तक उनको अपने अपने assignment सबमिट करने हैं। इतना क्लियर हुआ या नहीं हुआ? अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर दो तरह के प्रोग्राम्स होते हैं, एक तो ईयरली प्रोग्राम्स होता है और एक सेमेस्टर वाइज प्रोग्राम्स होता है। तो सेमेस्टर वाइज प्रोग्राम्स छह महीने का होता है, ईयर वाइज प्रोग्राम्स एक महीने का होता है। जैसे कि बैचलर जितना है B A G, B A H I H, B A P S H, B A P C H, B A P H, तो ऐसे जितने कोर्सेस हैं वो ईयरली कोर्सेस हैं। उसी के साथ मास्टर्स के जितने कोर्सेस हैं जैसे M E C, M A H, M E G, M H D, ये सारे कोर्सेस ईयरली हैं, ठीक है। तो जुलाई 2021 में जिन भी स्टूडेंट का ऐसे प्रोग्राम्स में एडमिशन हुआ है जिनके प्रोग्राम ईयरली बेसिस पर चलते हैं, तो उनको अपने assignment जो है ना वो इसी अप्रैल में सबमिट करने हैं, 15 अप्रैल 2022 तक अथवा एक्सटेंड होने पर 30 अप्रैल 2022 तक। उसके बाद सेमेस्टर वाइज प्रोग्राम्स की बात कर ले तो वैसे सभी स्टूडेंट जिनके प्रोग्राम सेमेस्टर वाइज है जैसे कि B C A, M C A, M B A, तो ये सारे प्रोग्राम जो है ना सेमेस्टर वाइज हैं। तो वैसे सभी स्टूडेंट जिनका एडमिशन या री रजिस्ट्रेशन जनवरी 2022 सेशन में आ, सेमेस्टर वाइज प्रोग्राम में हुआ है, तो उनके जो assignment है वो भी इसी अप्रैल में सबमिट होंगे। इतना क्लियर हुआ या नहीं हुआ? मेरे ख्याल से क्लियर हो गया होगा। assignment सबमिशन के, के रिगार्डिंग जो भी कंफ्यूजन था वो क्लियर हो गया होगा। और जितने भी स्टूडेंट ईयरली वाइज प्रोग्राम में अपना री रजिस्ट्रेशन करवाए हुए हैं जुलाई 2021 में, तो उनके भी एग्जामिनेशन जून 2022 में होंगे। और वैसे सभी स्टूडेंट जिनके प्रोग्राम सेमेस्टर वाइज हैं और उनके भी एग्जामिनेशन जो है ना, और सॉरी उनके जो री रजिस्ट्रेशन है या एडमिशन है जनवरी 2022 में हुए हैं, तो उनके भी एग्जामिनेशन जून 2022 में होंगे। तो इसका मतलब है कि जुलाई 2021 के ईयरली स्टूडेंट और जनवरी 2022 के सेमेस्टर वाले स्टूडेंट, उन सभी के एग्जामिनेशन जून 2022 में होंगे और उन सभी स्टूडेंट्स के assignment submission की last date 30 अप्रैल होगी, संभवतः एक्सटेंड करके। अभी तो इस सर्कुलर के अकॉर्डिंग 15 अप्रैल ही मानेंगे क्योंकि सर्कुलर ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। सर्कुलर में जो लिखा होता है ना वो एग्जैक्ट होता है, ठीक है। लेकिन ये पेपर में 30 अप्रैल लिखा गया तो मान के चलिए 30 अप्रैल तक ही होगा, क्योंकि आपको भी पता है एग्जामिनेशन तुरंत हुए हैं, समय नहीं मिल पाया स्टूडेंट को assignment लिखने का, तो वो एक्सटेंड करेंगे ignou वाले। तो इतना क्लियर हो गया।
अब वैसे सभी स्टूडेंट जो कि किसी कारणवश अपना assignment सबमिट नहीं कर पाए थे पहले, लेकिन एग्जाम में अपीयर हो गए हैं, मतलब उन्होंने एग्जाम अपना दे दिया है, तो वो भी अपने अपने assignment अब अप्रैल तक सबमिट कर पाएंगे। नो प्रॉब्लम, कोई समस्या नहीं है, वो अपने assignment सबमिट कर पाएंगे। या फिर वैसे सभी स्टूडेंट जिन्होंने अपने assignment सबमिट कर दिए बट उन्हें assignment में बैक आ गई है, मतलब क्रॉस लग गया है, तो वो भी अपने assignment 30 अप्रैल तक सबमिट कर पाएंगे। या फिर इस सर्कुलर के अकॉर्डिंग अभी 15 अप्रैल बट एक्सटेंड करके 30 अप्रैल तक सबमिट कर पाएंगे। ये सारी कंफ्यूजन जो थी वो क्लियर हो गई, मेरे ख्याल से क्लियर हो गया होगा, ठीक है, ये सब समझ गए। एक और फंडा है, कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका एडमिशन जनवरी 2022 में हुआ है, जनवरी 2022 के ईयरली प्रोग्राम में हुआ है, मतलब उनका प्रोग्राम सालाना है, तो उनको अभी अपने assignment सबमिट नहीं करने, क्योंकि उनके एग्जामिनेशन जून 2022 में नहीं होंगे, बल्कि दिसंबर 2022 में उनके एग्जामिनेशन होंगे। वैसे सभी स्टूडेंट जिनका एडमिशन ईयरली प्रोग्राम में जनवरी 2022 में हुआ है, तो उनके assignment की सबमिशन की last date इकतीस, सॉरी, 30 अक्टूबर तक होगी और उनके एग्जामिनेशन दिसंबर 2022 में होंगे, तो उनको अभी अपने assignment बिल्कुल नहीं बनाने हैं, ठीक है। और कुछ लोगों को कंफ्यूजन है, जो बैचलर्स का प्रोग्राम है, जैसे कि B A G, B A P S H या बी ए का कोई भी ऑनर्स, उनको ये कंफ्यूजन है कि ये सारे प्रोग्राम सेमेस्टर वाइज हैं। तो इस कंफ्यूजन को दूर कर ले, एक्चुअली ये जो प्रोग्राम है ये ईयर वाइज प्रोग्राम है, सिर्फ एडमिशन सेमेस्टर वाइज होता है बट एग्जाम ईयर वाइज होता है। मैं ये कहना चाह रहा हूं कि अगर कोई स्टूडेंट है, ठीक है, उसने बीएजी प्रोग्राम में जुलाई 2021 में एडमिशन लिया है, तो उसके टोटल 8 सब्जेक्ट होंगे, फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर को मिला के, ठीक है, और इन दोनों ही सेमेस्टर्स के सब्जेक्ट के एग्जामिनेशन एक ही बार साल में होंगे। अगर जुलाई 2021 के स्टूडेंट है तो उसके एग्जामिनेशन जून 2022 में होंगे। साल में एक बार एग्जाम हुआ और दोनों ही सेमेस्टर, फर्स्ट और सेकंड दोनों सेमेस्टर के एग्जामिनेशन एक ही बार हो गए। आठों सब्जेक्ट के एग्जामिनेशन एक बार हुए और assignment भी एक ही बार सबमिट होगा और वो होगा अभी अप्रैल में। और वैसे सभी स्टूडेंट जिनका एडमिशन जनवरी 2022 में हुआ है और वो भी बीएजी या बीए के किसी ऑनर्स प्रोग्राम में है और उनको लगता है कि उनका प्रोग्राम सेमेस्टर वाइज है, तो गलत है उनका सोचना, उनका प्रोग्राम ईयर वाइज है और उनके सारे assignment फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर के जितने assignment है वो सारे assignment 30 अक्टूबर से पहले सबमिट करें और उनके एग्जामिनेशन जून 2022 में नहीं बल्कि दिसंबर 2022 में होंगे। तो इतनी सारी प्रॉब्लम्स थी, इतने सारे क्वेश्चंस थे, मुझे लगता है कि मैंने सारे प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट कर दिया, मैंने सारे क्वेश्चंस के आंसर दे दिए। तो अब आज के वीडियो में इतना ही रहने देते हैं दोस्तों, ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then tata bye bye, take care. और जिन भी स्टूडेंट को जो भी कंफ्यूजन है वो कमेंट कीजिए, मैं हर स्टूडेंट का कमेंट पढ़ता हूं और उनके रिप्लाई देने की कोशिश करता हूं। तो जो भी कंफ्यूजन हो तुरंत कमेंट कर दिया कीजिएगा, मैं उनके रिप्लाई दे दिया करूंगा, ठीक है। या फिर टेलीग्राम पे जुड़ जाइए, टेलीग्राम पे अगर कोई क्वेश्चन है तो टेलीग्राम पे पूछ लिया कीजिए, तो मैं वहां पर भी सारे प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन दे दिया करूंगा, ठीक है। तो फिर अभी के लिए इतना ही, till then tata bye bye.